दोस्तों, अब सब लोगों को पता ही होगा कि भारत की तरफ से तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के बाद अब मीडियम वेट कैटेगरी के तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का भी डेवलपमेंट किया जा रहा है। जहां पे तेजस मार्क वन काफी हल्के वजन के एयरक्राफ्ट था, तो वहीं पे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को साढ़े सत्रह टन कैटेगरी के एयरक्राफ्ट के रूप में डेवलप किया जा रहा है। और जिस तरीके से भारत तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने को लेकर प्रयास किया जा रहा है, एक्सपेक्टेशन है कि उसी तरीके से भारत के द्वारा तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को भी Export Market में उतारेगा। पर दोस्तों, यहाँ पे तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों से तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का Export Market में संभावनाएं अधिक देखा जा रहा है, क्योंकि ये एक साढ़े सत्रह टन कैटेगरी के मीडियम वेट एयरक्राफ्ट है, जो कि कई मामलों में केवल मात्र तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों से ही आगे नहीं है, बल्कि राफेल जैसे एयरक्राफ्टों को भी टक्कर दे सकता है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक दावा किया जा रहा है कि साढ़े सत्रह टन के Tejas mark two aircraft export market में मीडियम कैटेगरी का एक कॉस्ट एफिशिएंट एयरक्राफ्ट होगा और इसी वजह से इन एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट ओरिएंटेड संभावनाएं अधिक होगा। क्योंकि दोस्तों, पूरा ग्लोबल मार्केट में अगर देखा जाए तो मीडियम कैटेगरी के एयरक्राफ्ट के रूप में एक तरफ जहां पे वेस्टर्न प्लेटफॉर्म है, तो वहीं पे दूसरी तरफ रशियन और चाइनीज प्लेटफॉर्म भी है। और वेस्टर्न प्लेटफॉर्म जहां पे काफी कॉस्टली ऑप्शन के रूप में देखा जाता है, तो वहीं पे कॉस्ट एफिशिएंट सॉल्यूशन के रूप में अब तक केवल मात्र चाइनीज और रशियन प्लेटफॉर्म ही था। लेकिन जिस तरीके से रशिया यूक्रेन लड़ाई के वजह से रशिया के ऊपर प्रतिबंध लगा है, इससे रशिया का जो संभावना है वो तो घट गया है, लेकिन चाइना के जो हथियार है वो कॉस्ट एफिशिएंट होने के साथ साथ काफी निम्न दर्जे का होता है, जिस वजह से कई सारे देश इन हथियारों को पसंद नहीं कर रहा है। ऐसे में ऑल्टरनेटिव के रूप में अगर भारत अपने एयरक्राफ्टों को एक कॉस्ट एफिशिएंट और बेहतरीन एयरक्राफ्ट के रूप में Export Market में उतारता है, तो नो डाउट इन एयरक्राफ्टों को कई सारे देशों के द्वारा पहले पसंद के रूप में देखा जाएगा, खास करके उन देशों के द्वारा जो ट्रेडिशनली रशिया से हथियारों को परचेस कर रहा था और अब वेस्टर्न सैंक्शनों के कारण रशिया से हथियारों को खरीद नहीं पा रहा है। दूसरी तरफ तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को भारत के द्वारा काफी ताकतवर तरीन एयरक्राफ्ट के रूप में डेवलप किया जा रहा है और केवल मात्र तेजस मार्क वन और मार्क वन ए से आकार में और वजन में ही आगे नहीं है, बल्कि इसमें कई तरीके के नए एवियोनिक्स और इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया गया है और तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट अधिक वजन के हथियारों को भी कैरी कर सकेगा और लंबे दूरी तक तेज रफ्तार में उड़ान भी भर सकेगा। और एक तरीके से आप ये भी कह सकते हैं कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को भारत के द्वारा एक प्रॉपर मीडियम वेट कैटेगरी के एयरक्राफ्ट के रूप में ही डेवलप्ड नहीं किया जा रहा है, बल्कि ग्लोबल मार्केट में जिस तरीके के एयरक्राफ्टों का तलाश अलग अलग देशों के द्वारा किया जा रहा है, उसी तर्ज पे भी इन एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट हो रहा है। भारत की तरफ से तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को एक ताकतवर तरीन ए फोर वन फोर इंजनों से लैस किया जा रहा है ताकि इसके परफॉर्मेंस इंप्रूव हो और ये अधिक पेलोड को कैरी कर सके। जबकि इसके अलावा काफी एडवांस हथियार जिनमें एयर टू एयर हथियार से शुरू करके air to ground anti ship मिसाइलों को भी इसमें इंटीग्रेट किया जा रहा है ताकि इन एयरक्राफ्टों को मल्टी रोल एयरक्राफ्ट के रूप में अलग अलग तरीके से मतलब एयर सुपीरियरिटी, ग्राउंड अटैक और इवन इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर रोल में भी इस्तेमाल किया जा सके।
Tejas mark to एयरक्राफ्टों में जो state of the art avionics का उपयोग किया जा रहा है, उनमें active electronical scan array radar, infrared search and tracking system, electronic warfare system जैसे आधुनिक इक्विपमेंट है, जो कि एयरक्राफ्टों के क्षमता को तो बढ़ाएगा ही, साथ में सिचुएशनल अवेयरनेस और सर्वेलेंस कैपेबिलिटी को भी एनहांस करेगा। जबकि वहीं पे दूसरी तरफ़ तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को एक ऐसे एयरक्राफ्ट के रूप में डेवलप किया जा रहा है जिसका मेंटेनेंस कॉस्ट से शुरू करके ऑपरेशनल कॉस्ट भी कम होगा। मतलब ये एयरक्राफ्ट केवल मात्र राफेल या यूरोफाइटर टाइफून एयरक्राफ्टों से कम कीमत में ही अवेलेबल नहीं होगा, बल्कि इन एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद इस्तेमाल करने के दरमियान भी कस्टमरों के तरफ़ से इसमें ज़्यादा खर्चा करने का आवश्यकता नहीं होगा। हालाँकि दोस्तों, देखा जाए तो Export Market में फ़िलहाल मीडियम क्लास के कई सारे एयरक्राफ्ट अवेलेबल है, जो कि बेहतरीन कैपेबिलिटी के साथ भी है, लेकिन इन एयरक्राफ्टों का कीमत काफ़ी अधिक होने के साथ साथ एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस और ऑपरेशनल कॉस्ट भी काफ़ी हाई है, जिस वजह से बड़े मात्रा में ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए और मेंटेन करने के लिए किसी भी एयरफोर्स को अपने बजट को काफ़ी बढ़ाना पड़ेगा। पर दोस्तों, उसके जगह में अगर तेजस जैसे एयरक्राफ्टों को खरीदा जाता है तो नो डाउट इससे क्षमता में वृद्धि भी होगा और बजट को भी एनहेंस नहीं करना पड़ेगा। हालाँकि दोस्तों, भारत अपने एयरक्राफ्टों में रशियन, फ्रेंच, ब्रिटिश, अमेरिकी और इवन इजरायली हथियारों को भी इंटीग्रेट करने के साथ साथ स्वदेशी हथियारों को इंटीग्रेट कर रहा है। मतलब जो भी कस्टमर इन एयरक्राफ्टों को खरीदेगा, वो हथियारों के मामले में भी अपने आप को फ्लेक्सिबल रख सकेगा और बिना शर्त के अलग अलग हथियारों का उपयोग इन एयरक्राफ्टों में कर सकेगा और इवन अपने बेड़े के एग्जिस्टिंग हथियारों को भी भारत के इन एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट कर सकेगा, जिससे कि एयरक्राफ्टों के साथ साथ एडिशनल हथियार खरीदने का भी आवश्यकता नहीं होगा। और दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो डिप्लोमेटिकली भी भारत किसी भी देश को हथियार खरीदने के मामले में ना ब्लैकमेल करता है और ना ही चाइना के जैसे डेट ट्रैप में फंसाने के रणनीति के तहत आगे बढ़ रहा है। मतलब ऐसे में अगर कोई भी छोटे से छोटे देश भी भारत से अगर हर हथियारों को खरीदता है तो उस देश को किसी भी तरीके के जाल में फंसने का या मजबूरी में अपने ज़मीन देने का ज़रूरत नहीं होगा। और दोस्तों, इसी वजह से माना जा रहा है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का जो मार्केट है वो काफ़ी बड़ा होने वाला है और भारत तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को लेकर जो सफलता अब तक हासिल नहीं कर सका, तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को तैयार करने के तुरंत बाद ही वो सफलता भारत के हाथ में आएगा। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे भारत तेजस एयरक्राफ्टों को लेकर एक बड़ा तैयारी कर रहा है तो वहीं पे टाटा और एयरबस कंपनी के द्वारा भारत में बनाए जाने वाले सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों को लेकर भी एक बड़ा खबर आ रहा है और मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक आने वाले समय में इन एयरक्राफ्टों के मार्केट भी भारत के अंदर बढ़ सकता है, क्योंकि मिलिट्री के लिए स्पेशली डेवलप किया हुआ इन एयरक्राफ्टों के सिविलियन यूज़ को लेकर भी सोच विचार किया जा रहा है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ़ एविएशन के तरफ़ से मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को सिविलियन एयरक्राफ्टों के रूप में इस्तेमाल करने के संभावनाओं को तलाशा जा रहा है, ताकि इन एयरक्राफ्टों का उपयोग भारत के जो उड़ान स्कीम है उसके अंतर्गत किया जा सके और डोमेस्टिक एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को एनहेंस किया जा सके।
और दोस्तों बेसिकली इसके ऊपर एक hint aviation minister Ram Mohan Naidu के तरफ से दिया गया है और उनके बयान के मुताबिक संभावित आने वाले समय में C two nine five M military transport एयरक्राफ्टों को एक सिविलियन वेरिएंट में भी कन्वर्ट किया जाए। बेसिकली दोस्तों ये जो C two nine five M aircraft है इसे फिलहाल गुजरात में एयरबस और टाटा के फैसिलिटी के द्वारा इंडियन एयरफोर्स के लिए तैयार किया जा रहा है और मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक ऑलरेडी ऐसे 56 एयरक्राफ्टों को खरीदा जा चुका है, जिनमें से 16 एयरक्राफ्ट डायरेक्टली स्पेन से बनके जहां पे इंडियन एयरफोर्स को मिलेगा तो वहीं पे बाकी के 40 एयरक्राफ्टों को भारत में ही निर्माण किया जाएगा। इसके अलावा इंडियन कोस्ट गार्ड और इंडियन नेवी के तरफ से भी एडिशनल 15 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर एक तैयारी किया जा रहा है। पर भारत में इतने बड़े फैसिलिटी को अगर तैयार किया गया है तो नो डाउट इस फैसिलिटी के पास स्कोप काफी हाई होगा और इसका उपयोग करते हुए अगर सिविलियन एयरक्राफ्टों को भी यहाँ पे तैयार किया जाता है तो इससे मेक इन इंडिया इनिशिएटिव और आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को ही मजबूती मिलेगा। अब दोस्तों सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो इसका आकार इतना है कि आसानी से इन एयरक्राफ्टों को 48 से लेके 50 पैसेंजर्स के लिए डिजाइन किया जा सकता है और टू बाई टू सीटिंग कॉन्फ़िगरेशन के साथ आसानी से इन एयरक्राफ्टों को कन्वर्ट किया जा सकता है। और अगर दूसरी तरफ उड़ान स्कीम को देखा जाए तो इसे साल 2016 में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के तरफ से लॉन्च किया गया था, जो बेसिकली उड़े देश का आम नागरिक नामक एक ऐसा स्कीम है जिसके अंतर्गत हवाई सफर को इतना कॉस्ट एफिशिएंट बनाया जाना है कि साधारण लोग भी इसका उपयोग कर सके। और इस स्कीम के अंतर्गत ऑलरेडी कई सारे जगहों में छोटे-छोटे एयरपोर्टों का डेवलपमेंट किया जा रहा है ताकि भारत के छोटे-छोटे शहरों को भी बड़े-बड़े शहरों के साथ जोड़ा जा सके। अब दोस्तों उड़ान स्कीम के अंतर्गत बेसिकली बड़े एयरक्राफ्टों का उपयोग तो नहीं किया जाएगा, लेकिन कॉस्ट एफिशिएंट और छोटे एयरक्राफ्टों का उपयोग किया जाएगा, जैसे कि A T R forty two aircraft जो कि एक रीजनल एयरलाइन एयरक्राफ्ट है जो 48 पैसेंजर्स को कैरी कर सकता है और इन एयरक्राफ्टों को फ्रांस और इटली के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। अब दोस्तों कुछ मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक उड़ान स्कीम के अंतर्गत ऑलरेडी इस तरीके के बड़े मात्रा में एयरक्राफ्टों को खरीदने का तैयारी किया जा रहा है जो कि रीजनल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट हो और करीब करीब 50 के आसपास पैसेंजर्स को कैरी कर सके। पर विदेशों से अगर डायरेक्टली एयरक्राफ्टों को खरीदा जाता है तो नो डाउट इसके लिए अधिक खर्चा करना पड़ेगा और भारत के मेक इन इंडिया इनिशिएटिव जो है वो भी कॉम्प्रोमाइज होगा। पर अगर किसी स्वदेशी एयरक्राफ्टों के रूप में ऑल्टरनेटिव को तलाशा जाता है तो ये भारत के लिए बहुत ही बेहतरीन डिसीजन हो सकता है, लेकिन भारत के पास फिलहाल अपना कोई स्वदेशी एयरक्राफ्ट नहीं है। हालांकि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड लंबे समय से Dornier D O two two eight एयरक्राफ्टों का निर्माण कर रहा है, लेकिन D O two two eight असल में 48 पैसेंजर्स का कैपेबिलिटी नहीं रखता है। पर अगर सी टू नाइन फाइव या जैसे एयरक्राफ्ट जो कि ऑलरेडी भारत में बनने के लिए तैयार हो रहा है उसे अगर सिविलियन एयरक्राफ्टों के रूप में मॉडिफाई किया जाता है तो नो डाउट टाटा और एयरबस की जो फैसिलिटी है इससे ही फायदा होगा और इससे लंबे समय तक भारत में एक जॉब जनरेट होगा और दूसरी तरफ एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस, सर्विस और ओवरऑल के लिए भी भारत को अन्य देशों के ऊपर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि सिविल एविएशन के लिए भी क्या सी टू नाइन फाइव जैसे एयरक्राफ्टों को एक सिविलियन एयरक्राफ्टों में कन्वर्ट करना चाहिए या नहीं, कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।